नमस्कार, आप News4Nation देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ वंदना। मोकामा और गोपालगंज दो सीटों पर आज उप-, उपचुनाव हो रहे हैं। दोनों सीटों पर सुबह सात बजे से वोटिंग शुरू है। गोपालगंज की बात करें तो गोपालगंज Congress का सीट रहा है, लेकिन इस बार rjd के प्रत्याशी वहां से चुनाव लड़ रहे हैं। हालांकि डैमेज करने के लिए जो है साधु यादव की पत्नी इंदिरा यादव वहां से चुनाव, चुनाव लड़ रही हैं और एक तरफ BJP के प्रत्याशी जो हैं वो मैदान में हैं। मोकामा की बात करें तो मोकामा शुरू से अनंत सिंह का गढ़ रहा है, लेकिन इस, इस बार BJP जबरदस्त सेंधमारी जो है मोकामा में की हुई है, क्योंकि चालीस चालीस स्टार प्रचारक मैदान में थे। यही नहीं, Chirag Paswan भी प्रचार करने के लिए पहुंचे। क्या कुछ परिणाम आएगा, आएगा ये तो भविष्य के गर्भ में है, लेकिन उससे पहले कुछ बात हमा-, करने के लिए हमारे साथ हैं Congress विधायिका प्रतिमा जी। आप लोगों का गढ़ रहा गोपालगंज, सवाल यही है कि गोपालगंज सीट अब rjd प्रत्याशी वहां से चुनाव लड़ रहे हैं, तो क्या लगता है कि जीत पाएंगे कि या नहीं?
देखिए, दोनों जगह से हम लोग जीत रहे हैं। महागठबंधन के प्रत्याशी गोपालगंज और मोकामा दोनों सीट हमारा निकल रहा है। रही बात Congress की, तो महागठबंधन जब बनता है तो जो कॉम्पिटेंट उम्मीदवार होते हैं वो चुनाव लड़ते हैं और जो फीडबैक आ रहा है निश्चित रूप से बहुत अपार बहुमत से चुनाव जीत रहे हैं
हम्म, दोनों सीटों पर।
दोनों सीटों पर।
लेकिन BJP तो दावे कर रही है कि इस बार ऐसा पटखनिया देंगे कि फिर कभी उठ नहीं पाएगा महागठबंधन।
देखिए, BJP जुमला पार्टी है, वो यही झूठ सच बोल करके अभी तक सत्ता में है।
हम्म,
लेकिन मैंने पिछली बार भी आपको बताया था कि bihar की जनता विगत कुछ महीनों में समझ चुकी है कि ये लोग जुमलेबाज पार्टी के लोग हैं और जो घटनाक्रम हुआ है, राजनीतिक घटनाक्रम, उसके बाद यहाँ की जनता एकदम जागरूक है।
हम्म,
हमारे साथ आदरणीय मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी हैं, आदरणीय नेता श्री लालू प्रसाद यादव जी हैं, तमाम पार्टियों का समर्थन महागठबंधन के साथ है और उसके समर्थक लगे हुए हैं क्षेत्रों में भी।
हम्म, हम्म, हम्म।
जनता भी देख रही है कि महागठबंधन ही bihar का विकास कर सकता है।
लेकिन Chirag Paswan भी तो इस बार एनडीए के साथ हैं, BJP के साथ उन्होंने भी प्रचार प्रसार किया है, तो उन्होंने भी पासवान वोटरों को कहीं ना कहीं गोलबंद करने का काम किया है।
देखिए, वो ऐसे चिराग है जो अपने घर को आग लगा चुके हैं, इसलिए उनकी बात नहीं करिए तो अच्छा होगा। अभी तो ये उपचुनाव है, दो हज़ार चौबीस के चुनाव में भी पता चलेगा कि वो कहाँ है, क्योंकि आप पता कर लीजिए जमुई के लोग उनको इंतज़ार में जमुई के लोग बैठे हुए हैं कि आए तो उनको सबक सिखाएं। इसलिए चिराग जी कहीं नहीं है, दूर दूर तक इस राजनीतिक दौर में वो कहीं भी नहीं है।
कहीं नहीं है।
नहीं नहीं, पासवान हो चाहे दलित समाज में भी वो लोग भी आते हैं, सब लोग समझ गए हैं कि हमारा विकास, हमारा से चिंता करने वाला, हमारे समाज को आगे बढ़ाने वाली कौन पार्टी है।
नीतीश नीतीश कुमार को भी भय है कहीं ना कहीं Chirag Paswan से, क्योंकि उन्होंने भी चिराग मॉडल का नाम लिया है और आप करिए कि उनसे कोई भय नहीं है।
देखिए, राजनीति में जो सक्रिय रहता है, एक साधारण से पंचायत के प्रतिनिधि होते हैं, उनसे भी लगता है कि उनके पांच समर्थक हैं। भय की बात नहीं है, राजनीति में एक दूसरे का नाम लेना भय का मतलब थोड़ी होता है। लोग ये इसलिए भी बताता है कि हाँ भाई, ये आदमी पिछले बार भी महागठबंधन के हमारे खिलाफ तो लड़े थे ना, क्या परिणाम आया?
हम्म,
मात्र एक आदमी जीता, वो भी आज jdu के शरण में है।
तो ऐसा कोई करामात करने नहीं।
चिराग ने तो कहा कि आग लगाने का काम तो नीतीश कुमार किए हैं ना।
नहीं तो चिराग नीतीश कुमार जी कैसे किए? आप गठबंधन में हैं, आप सबके साथ लोकसभा जीत के आ रहे हैं, अब विधानसभा में आप अलग जाके लड़ रहे हैं, तो आग तो आप लगा रहे हैं, नाम के अनुरूप आप काम कर रहे हैं, तो फिर आग लगाना आपका काम है।
हम्म। हम्म।
और सबक जनता भी सिखा भी दी इनको विधानसभा में 2020 के विधानसभा में। आने वाले समय में लोजपा बिल्कुल ख़त्म होते जा रही है और इसका अस्तित्व ख़त्म हो जाएगा।
हम्म। BJP इस बार कह रही है कि जो उपचुनाव हो रहे हैं, उपचुनाव नहीं है, इससे अंदाजा आदमी लगा लेगा कि 2024 के लोकसभा चुनाव का क्या कुछ नतीजा होगा।
बिल्कुल, तभी तो BJP के 40-40 नेता बैठे हुए हैं, महागठबंधन के सारे लोग उतर गए। अभी इसमें कहाँ ज़्यादा लोग महागठबंधन के बहुत से नेता तो गए ही नहीं उपचुनाव में, चूँकि हमको पता है, हम सभी को पता है कि जनता हमारे साथ है, ज़्यादा गैदरिंग करने की आवश्यकता नहीं है। सब लोग एकदम मन बनाए हुए हैं कि महागठबंधन का प्रत्याशी जो राजद के दोनों प्रत्याशी हैं उनको जिता करके सदन में भेजना है।
लेकिन अगर महागठबंधन के प्रत्याशी हार जाते हैं तो कितनी बड़ी सबक है।
बिल्कुल नहीं हारेंगे, हारने का सवाल ही नहीं है। उनके पास ऐसे आप वोट समीकरण भी देखें तो भी वो कमज़ोर पड़ते हैं। आनंद सिंह जी का अपना एक अच्छा छवि है, रॉबिन हुड वाला छवि है, वहाँ उनको लोग एक दोस्त मित्र और भाई की तरह मानते हैं, निश्चित रूप से जीतेंगे। हमारा प्रत्याशी जो गोपालगंज में वो सब पे भारी हैं, तो निश्चित रूप से हम दोनों जगह से जीतेंगे। अब तो BJP को आत्मचिंतन करने की ज़रूरत है कि उनको करना क्या चाहिए।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो आप सुन रहे थे क्या कुछ कहना था Congress विधायिका प्रतिमा जी का।
धन्यवाद।
साफ तौर से इन्होंने तो दावा किया है कि दोनों सीट महागठबंधन के खाते में ही आएगा, लेकिन गोपालगंज सीट की अगर बात करें तो गोपालगंज सीट Congress के खाते में थी, लेकिन इस बार राजद से बात नहीं बन पाई। इस बार राजद के प्रत्याशी वहां से चुनाव लड़ रहे हैं, लेकिन क्या वोटरों के जो मन है, क्या उनके जो आ, आ, जो वोटर हैं, क्या राजद को इस बार वोट कर पाएंगे नहीं, ये तो देखने वाले विषय होगी। लेकिन फिलहाल इन्होंने जो दावा किया है, ये दावा किस हद तक साबित होता है सही, ये तो भविष्य के गर्भ में है। इस खबर बस इतना ही। बने रहिए News4Nation के साथ। तब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिए। धन्यवाद।